हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस activity के लिए हमारे पास कुछ टॉयज़ हैं, कुछ व्हीकल्स हैं। ये मेरे पास है कार्गो ट्रक, ये है मेरे पास फायर ब्रिगेड और ये मेरे पास है गार्बेज ट्रक। हम इन तीनों व्हीकल्स, इन तीनों टॉयज़ के थ्रू इस activity को समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले मैंने अपने गार्बेज ट्रक और इस कार्गो ट्रक को आपस में एक स्ट्रिंग के साथ बांध रखा है। ये स्ट्रिंग स्ट्रेचेबल है, elastic string है। मैं क्या करूँगा, अब इन दोनों ट्रक्स को थोड़ा पीछे ले जाऊंगा ताकि स्ट्रिंग स्ट्रेच हो सके और रिलीज़ करूंगा। आप लोगों को इन दोनों ट्रक्स के मोशन को स्टडी करना है। And here we go. क्या नोटिस किया बच्चों आपने? आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि जो हमारा गार्बेज ट्रक है वो बहुत ज़्यादा speed से मूव किया as compare to our cargo truck. वजह क्या थी? वजह थी डिफरेंस इन mass. हमारे गार्बेज ट्रक का mass बहुत कम है as compare to cargo truck. अब जिसका mass कम होगा उसमें velocity ज़्यादा आएगी, पर ऐसा क्यों होगा? It is based upon law of conservation of linear momentum. जब हम ट्रक्स को पीछे ले जाते हैं, स्ट्रिंग को स्ट्रेच करते हैं, तो स्ट्रिंग के अंदर टेंशन है, वो एक्ट करती है as internal force and law of conservation of linear momentum के मुताबिक जिसका mass ज़्यादा होगा उसकी velocity कम होनी चाहिए। तो जो हमारा हल्का ट्रक था यानी कि गार्बेज ट्रक था उसकी speed ज़्यादा थी as compare to cargo truck, क्योंकि कार्गो ट्रक का mass ज़्यादा था तो उसकी speed डेफिनेटली कम होगी। हम लोग इस activity को रिपीट करेंगे, बट इस बार मैं साथ में फायर ब्रिगेड वाला ट्रक भी यूज़ करूंगा। इस फायर ब्रिगेड वाले ट्रक का mass ऑलमोस्ट हमारे कार्गो ट्रक के mass के बराबर है। तो इस बार देखते हैं इन दोनों का मोशन कैसा रहेगा। स्ट्रिंग को स्ट्रेच किया, आप लोगों को मोशन स्टडी करना है एंड here we go. आप लोगों ने नोटिस किया इस बार दोनों ट्रक्स ऑलमोस्ट सेम speed से चले because दोनों का mass सेम था। इसी तरह से इंटरेस्टिंग वे में physics को समझने के लिए, फील लेने के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।